हाई फ्रेंड्स आई वेलकम यो ओल एड ट्रैग्रेट भी अपने प्रीवेस वीडियो में आपसे मैं बात कर चुका हूं कि डिया सी सी यह वेकंसी निकली है और जिसमें अपरेशन इन बीडी एग्जेक्रिटिव और जुनेर एग्जेक्रिटीव पोस्त के लिए जो स्लेबस है जिसमें हिस्टिव इंडिया रेलवे एक पार्ट है आपके स्लेबस का वह में कवर कर रहा हूं तो आज हम बात करेंगे हिस्टिव रेलवे बजट क्या है कैसे पास 2021 और 2022 का रेलवे बजट था उसके कुछ important points के बारे भी आपसे बात करेंगे तो सबसे पहली चीज एकवर्थ कमेटी एक्चुली बिटिश एकॉनमिस्ट विलियम मिशिल एकवर्थ जो एक एक कमेटी जनो ने हैट की थी तैन मेंबर कमेटी थी तो सबसे पहली चीज है कि इ separated from the general budget और यह जो प्रोसेश चीरू हुई थी 1924 में remember this fact इस पर आपसे question पूछा जा सकता है जो पिछले दो साल के questions का trend है वो इसी तरह का रहा है तो 1924 में सबसे पहले रेलवे बजट को अलग किया गया था general budget से ठीक है ऐसा किया क्यों गया during the time the railway budget was contributing 84% of the general budget as the railway revenue so the railway का जो revenue था वो major contributor था nations की GDP अब यह जो 1924 में प्रोसेस शुरू हुई थी की general budget से रेलवे का budget अलग पास किया जाएगा यह 2061 तक इंडिया में continue रही यानि की pre-independence and post-independence यह प्रोसेस चालू थी कि रेलवे बजट को हमेशा general budget से कुछ दिन पहले पेश किया जाता था अब 2016 के बाद Modi government ने जो decision लिया उसके बाद अब railway budget को general budget के साथ पेश किया जाता है तो कौन था वो फर्ट परसन एकवर्थ कमेटी थी और एकवर्थ कमेटी जो एक British economist थे उन्होंने इस प्रोसेस को शुरू किया था 1924 में नाव बर्जर और रेलवे बजट विजनरल बजट जो 2017 में हुआ ऐसा हुआ क्यों Modi government ने ये decision लिया 21st September 2016 को कि जो प्रोसेस 1924 से चल रही थी अब 2016 के बाद रेलवे बजट जो है वो जनरल बजट के साथ ही पेश किया जाएगा इसमें कुछ facts है वो आप ध्यान रखना बस जो अबारे लेट finance minister है अरुन जेटली ये first one to present a combined union budget means general budget plus railway budget the then finance minister लेट शिरू अरुन जेटली जी ने इसको सबसे पहले combined group में पेश किया था इंडिया में अच्छा दूसरा ये जो British era की practice थी इसके लिए कोई ना कोई committee government ने जरूर बिठाई होगी तो कि जो ये बता सके कि आप रेलवे बजट को अगर जनरल budget के साथ जोड देते हैं तो इससे क्या फरक पड़ेगा और क्या benefit होगे तो ये जो committee थी नीतिय आयोक की committee और इसको head किया था a great economist of India बिवेक देब्रॉय जी के द्वारा एक fact और एसमें प्रभू जो हमारे railway minister थे वो इंडिया after independent इंडिया के last railway minister थे जोन्होंने railway budget को separately इंडिया में पास किया this is also the fact सुरेश प्रभू जी ने इंडियान रेल्वे बजट है वो लास्टांग 2016 में पास किया था after independent एक fact है तो ये कुछ facts है जब रेल्वे बजट को merge किया गया था इसके साथ अब कुछ facts है रेल्वे बजट के रहा हूं चीजों को according to the syllabus और point wise और fact wise तो इसमें आप देखेंगे कि first railway budget जो है वो किसने प्रजेंट किया था इस प्रेजेंट इस प्रेजेंट इस प्रेजेंट इस प्रेजेंट इंडिया की बात कर रहा हूं इन नवंबर 1947 फर्स्ट लाइफ टेली कास्ट कब हुआ था इट वास इन 24 मार्च 1994 लाइफ टेली कास्ट अच्छा एक क्वेशन आप और देख वेक्ते हैं कि largest number of railway budget जो है वो किसने अनों के बीच में जिन्होंने सबसे ज्यादा रेल बजट पेश किया है six times इना रोग सबसे पहली जो महला है जिन्होंने रेल्वे बजट पास किया था इन 2000 ममता बैनर जी बिकेम फिमेल रेल्वे मिनिस्टर और इन 2002 शी बिकेम फिमेल रेल्वे मिनिस्टर थी और उन्होंने ही 2002 में फिस्ट रेल्वे बजट को पास किया था अचा constitution actually क्या है आपको पता होगा कि जो भी बजट पास किया जाता है उसके लिए constitution में प्रोविजन दिया गया है तो एक पॉइंट और है लेल्वे जो है ना वो कहीं भी हमारे constitution में नहीं किया गया है और यह जो लोग सबा में अगर इसको पास किया जाता है तो यह अंडर article 112 और 204 के अंदर जिसमें जनरल बजट पास किया जाता है उसी के अंदर पास किया जाता रहा है और अब तो यह जनरल बजट का ही पार्ट हो लिए है तो 112 और 204 ही इसको cover करते है आप जो जनर बजट को हमारे और जो जो वज़ट हुआता है अच्छा एक पॉइंट और है कि इंडिया में कितने रेल मिनिस्टर हुए है और उनका क्या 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 टैन्नियोर था तो देखिए ममता लालू परसाद यादब कर रहा था टैन्यों 2004 से लेके 2009 तक ममता बेनर जी रहे है 2009 से 2011 तक दिनेश तरेवेदी रहे है 2011 से 2012 तक मुकुल रोय दोजार बारा से दोजार बारा तक मार्च यहार बारा से सक्टेमर बारा तक सीपी जोशी पवन कुमार बंसल डीवी सदालंद गोड़ा थे सुरिश प्रभू थे और अभी हमारे जो रेल मिनिस्टर है वो है प्यूश नोयल भी तो इस तरह के आप दे सकते हैं यह लिस्ट जो है मैं 2004 से लिए इससे पहले के लिस्ट मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगा अधरवाई ही हमें अपने वcent की वे रेल प्लान बनाया है तो उस डेल प्लान के अकर्डिंग गोर्मेंट अफ इंडिया अ सम्हा था न poke वर्जवा जो न रेल प्लान पर इंडिया उस विए उस का गा तर्गित है सब्सक प्रचिकल लोजिस्टिक कोस्ट ऑफ और इंडस्ट्री। इसमें रेल्वेए करेगा क्या वह मैं आपको बता देता हूं… अचली रेल्वेए क्या क्या क्रेगा जैसे मानलीजे रेल्वे है… रेल्वे का भी कुछ फ्रेट है… वह फ्रेट एक पर्टिकल अर्मैक। कर रहा है, 2019 का data है, जिसमें रेल्वे ने 1240 metric ton के असपास लोजिस्टिक कवर किया है, तो रेल क्या करेगा 2030 तक 2024 तक जो भी इनका प्लान है, इनका विजन डॉकुमेंट भी है 2024 तक उसमें यह क्या करेगा कि 2024 तक अपना एक विजन डॉकुमेंट के हिसाफ से, अपना metric ton जो यहनोंने freight के अंदर लिया हुआ है, उसको बढ़ाने की कोशिश करेगा, 2000 metric ton से हम ऐसा कह सकते हैं, example है, एक्शल डेटा नहीं है, तो तो रेल प्लान में इस तरह की कई सारी बातों को यहनोंने लिया है, जैसे कि क्या करेगा यह एक infrastructure को create करेगा 2030 तक और धीरे-धीरे उसकी जो हम actually मालूँ पड़ा कि मालीजे हमें अभी train के अंदर हमारी requirement है कि हम 1 crore passenger को एक दिन में travel कर सकते हैं, लेकिन आप क्या सोचते है, 2030 सक यह 1 crore लोग ही रहेंगे, नहीं, यह हो सकता है, 2 crore हो जाएं, तो इनका अपने विजन डॉकुमेंट है, उसके साथ से कि देश में log कि जाना जदक पड़ेगी, जाना माल लोगों को एदर से उदर पहुंचाना है, तो उसके साथ से रहने अपना 2030 का एक target बनाया है, जिसको उन्होंने बुला है, Rational Rail Plan for Rail India, और जिसका target है 2030, ठीक, तो इसमें क्या-क्या है, actually क्या करेगा, कि जो सबसे पहला काम है, National Rail Reaction Plan का, कि दिमांड को identify करेगा, फिर उसके साथ से जो capacity augmentation है, उसको 2030 तक increase करेगा, फिर जो model उन्होंने अभी increase किया है, उसको share करते हुए, लेवल को 45% तक लेके जाएगा 2015, the main aim is reduce logistic cost, और ये 30% तक logistic cost को reduce करना चाहते है, because कि रशिया और UK उन्होंने अपने freights को बहुत कम किया है एक government का plan और है, अभी जो maximum freight जो है वो railway को मिलता है, वो मिलता है coal से, तो आप आगे भी आने वाले time में जरूरी नहीं है कि आप coal से ही freight को cover कर सके, तो इनको अपने area को wide करना पड़ेगा, vision को wide करना पड़ेगा, ताकि ये जो coal dependency है वो कम करके दूसरी जगे भी अपनी सेवा को ये दे सके, तो it is a national rail plan for India, now अब देखिए इन्होंने क्या बोला है कि जो western dedicated freight corridor और eastern dedicated freight corridor है, जिसके बारे में मैं आप से बात में बात करूँगा, because it is very important, इन्होंने इस budget में इसको जून, जून 2022 तक cover करने के लिए, खतम करने के लिए, commission करने के लिए बोला है, ये शुरू हो रहा है, और जवालना नहिरूपोर्ट टर्मिनल तक जा रहा है, मुंबई में, और ये यहां से दाकुनी तक जा रहा है, eastern corridor, तो इसके जो detail है, देखिए इसमें वडोदरा, वडोदरा से JNPT, फिर रिवाडी से दादरी, जो stretch है, उसके बारे में discuss किया गया है, लुदियाना, खुर्जा, खुर्जा, कानपोर, मुगल सराय, सून गुर, दाकुनी, दादरी, खुर्जल, तो इसमें मैं आपको एक ची बताना चाहता हूँ, कि अगर कोई भी question frame कर सकता है, तो आप से यह पूछ लेगा, कि जो eastern corridor है, वो कहां से का तक गया है, या फिर state-wise भी है कि कौन सा street ज्यादा इसको cover कर रहा है, for example, western corridor जो है, हरयारा से, राजिस्तान से, MP से, गुजरास से, जान जान से वो transfer हो रहा है, तो उस case पर किस state में ज्यादा है, इस तरह के question भी आफ से, वो पूछ सकता है, तो get ready for these types of questions. Okay, उसके बाद, एक इनों ने और गुजरा की है, कि जो सोनागार ये देखिये, यहाँ पर ये दिया है, eastern corridor, इसन पर यहाँ से चलकर, लुध्याना से चलकर, ये खुरजा से होता हुआ, ये यहाँ तक जा रहा है, ठीक है, तो इस बजट में बोला है, कि जो सोनागार गॉम सेक्शन है, सोनागार गॉमो शेकर, दोस्तों आपको यहाँ कही होगा, तो सोनागार गॉमो जो सेक्शन है, वो 263.7 km of eastern BSC है, उसको government PPV mode में कवर करेगी, उसके बाद जो गॉमो, गॉमो से लेके, गॉमो अचली जारकंड में है, तो गॉमो से लेके और दाकुनी तक ये क है, आपको मैं बताऊंगा कि, देखिए, सबसे बहले क्या है, dedicated freight corridor, eastern और western, इसके बारे में तो detail में आपको पढ़ने ही पढ़ना है, वो मैं आपको available कराऊंगा, थू वीडियो, और हमारे course के material में भी ये दिया हुआ है, नाव, कुछ railroad project के highlight में इनों ने इक चीज और बोली और खरकपुर से फिर दांकुनी तक दुबारा लेके जाएगे, तो east coast corridor, east west corridor भी इंटोडूस करेंगे, इसके बाद ये north south corridor भी लेके आएगे, जो इटारसी से लेके विजयवाला तक लिया जाएगा, तो ये तीन जो dedicated freight corridor है, वो government ने इस budget में इंटोडूस किये है, इसके अ extend भी किया जाएगा, अब दूसरी बात, government जो है आपको पता है कि 100% electrification की भी बात कर रही है, और broad gauges, तीन तरह की gauge होते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा, बाद में कि किस तरह की तीन तरह की gauge होते हैं, और भी कौन से picture में हैं, और कौन से obsolete हो चुके हैं, तो 100% electrification of broad gauge हो है, व तो 46,000 यानि कि 72% by end 2021 from 41.548 km जो अभी तक 1st October 2020 तक complete हो चुका है, ये end of 2021 तक 46 किलमेटर तक हो जाएगा, यानि कि इसमें करीब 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 कितना 43 किलमेटर और जोड़ जाएगा, तो ये एक figure हैं, इसके बारे में भी 16 से detail में जाएंगे, बाद में, पड़िए कि ये budget में announcement government ने किया है, railway budget अच्छा, इसके बाद government ने passenger कमें हो safety के लिए भी दो तीन चीज़ें बोली है, उन्होंने क्या किया है, विस्टा डोम LHB coaches के लिए कुछ ट्रेनों को introduce किया है, but अभी उन्होंने बोला है कि ये केवल tourist places के लिए, tourist के लिए ही होगी, क्योंकि ये coaches वोड़ इसके कुछ features है, सबसे पहले चीज कि इसमें 180 km per hour street cut trial भी complete कर लिया है, अभी तक उसके बाद इसकी जो rooftop है, वो glass की होगी, रूस टॉप यानि की चछत इस तरह की glass की होगी, उसके बाद ये 44 संबर के seats इसके अंदर होंगे, और जो उसकी seats है, इस seats है 180 degree rotate हो सकते हैं, अगर आपको पीछे जा रही है, मतलब आपकी खिलकी तनी बड़ी है, आपको लगता है कोई sightseeing है, बार देखना है, या तुरिस को लगता है sightseeing है, तो वो अपनी कुर्सी पूरी घुमा के ऐसे करके उसको जाकर देख सकता है, तो ये बहुत ही important है, Vista Dome LHP Coaches, उसके बाद इस route है, Indian Railway का, उसमें ये लोग एक system use करने जा रहे है, Automatic Train Protection System, तो इससे क्या होगा, कि जो human error है, जिसके वज़ए से train में collision होता था, उसकी जो frequency है, जो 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 है, वो minimize किया जा सकता है, तो ये railway वज़ए के कुछ highlights है, जो मैंने आपके साथ डिसकस किये, तो friends, मैं आपको है, दे रहा है, वो history of Indian Railways, और DFC style की भी history, economics and marketing, और customer relation को हम अपने course के अंदर cover करना है, इसकी hard coffee हम आपकी register address पर भेज देंगे, जिसके लिए आपको पे करना है 1190 रुपे, और अगर आप इसको online पढ़ना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको पे करने बढ़ेंगे 990 रुप करें, email करें, subscribe करें, तो आप हमारे कोई जाके खरी सकते हैं, आप इन number पर call करके या WhatsApp करके भी इस information, इस information आपसी ले सकते हैं, तो thank you and happy learning, मैं अगली बार कुछ अच्छे वीडियो के साथ आओगा, कुछ अच्छे एलिए फेक्टिस साथ आओगा, तो till then, thank you and happy learning.